Welcome back to my YouTube channel, this is your friend Atul. और आज आप लोग देख रहे होंगे हम लोग कहाँ जा रहे हैं। तो अभी मैं खड़ा हूँ सेवेंटी वन सेक्टर के पास। ये जो है पुलिस स्टेशन है और मेरे पीछे रोड चल रही है। और अभी अगर मैं आगे आपको दिखाऊं तो हम लोग जा रहे हैं यहाँ, ये नोएडा एक्सप्रेसवे और Kalindi Kunj वगैरह के लिए रोड है। तो अभी हमें जाना है दिल्ली, तो kalkaji चलेंगे। तो अभी आपको मैं दिखाऊंगा attamarket जो रास्ते में पड़ेगी, क्योंकि हम नोएडा से जा रहे हैं। और फिर अभी मुझे बैंक भी जाना है, बैंक में थोड़ा कुछ काम है, मेरा अकाउंट जो है फ्रीज़ कर दिया गया था, कुछ पेमेंट वगैरह आ गई थी इसमें इसलिए। और ये है बाइक, और बाइक से हम लोग चलेंगे। तो मिलते हैं और चलते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो अभी हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मैं आपको गाइड करते हुए चलूँगा कि रास्ते में क्या क्या मिलता है। तो अभी हमारे जो है लेफ़्ट हैंड साइड पे जो सुपरटेक लिखा था वो शॉपरिक्स मॉल है, तो यहाँ पर आप शॉपिंग करने के लिए आ सकते हैं। ये काफ़ी पुराना मॉल है, इसके पास में ही साईं मंदिर है, वहाँ पर भी आप जा सकते हो। पर थर्सडे, एवरी थर्सडे वहाँ पर भंडारा होता है, तो उसका भी आप स्वाद ले सकते हो। तो अभी हम आगे चलते हैं। आगे जो है हमारे है ये iskontemple पड़ेगा, तो iskontemple को भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अभी काफ़ी लोगों की कंप्लेन थी, मुझे मैसेजेस वगैरह आए कि रेगुलर वीडियोस अपलोड नहीं हो रही हैं। तो मैंने कहा कि मैं रेगुलरली बाहर तो जा नहीं सकता, तो क्यों ना मैं दिल्ली की ही जितनी भी प्लेसेस है उसको एक्सप्लोर करूं। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे भी और आपके कमेंट्स पढ़ के। तो अभी मैंने सोचा है कि मैं दिल्ली की जितनी भी हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं और जितने भी गार्डन्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, जो भी प्लेसेस कवर करने के लिए हैं, एक्सप्लोर करने के लिए, वो मैं सारी एक्सप्लोर करूँगा। पर वीक मैं आपको एक वीडियोस प्रोवाइड करूँगा। तो अभी ये मेरा न्यू ईयर रिजोल्यूशन है, क्योंकि टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में आप मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मेरा चैनल आगे ग्रो कर सके और मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियोस दिखा सकूं। तो अभी हम हैं फ्लाईओवर पे ही हैं और यहाँ पर हमारा पड़ेगा iskontemple. जो iskontemple है श्री कृष्ण जी का मंदिर होता है। तो इसमें जो पर संडे, एवरी संडे जैसे मैंने पता किया है, टू ओ क्लॉक भंडारा होता है इसमें। तो आप यहाँ आ सकते हैं, सेवा कर सकते हैं और प्रसाद भी ग्रहण कर सकते हैं। तो ये काफ़ी फेमस हैं और ऑल ओवर इंडिया हैं iskontemple. तो iskontemple में मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए ज़रूर लाऊंगा।
क्योंकि अभी मैंने जो है kalkaji मंदिर चलना है, तो kalkaji मंदिर के पास ही iskontemple है, तो हम लोग वहाँ जाएंगे। तो अभी मैं यहाँ पर नहीं रुकूँगा। तो अभी फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं attamarket. तो attamarket में यहाँ हमारे राइट हैंड साइड में विनायक हॉस्पिटल है और सामने से हम लोग यू टर्न लेंगे, वहीं बाइक को अपनी पार्क कर देंगे मार्केट के बाहर ही, और उसके बाद हम लोग चलेंगे बैंक।
तो फ्रेंड्स अभी मैं पार्किंग का स्लॉट देख लूँ पहले, उसके बाद फिर बाइक पार्क कर देता हूँ। बाइक मैंने पार्क कर दी है, अब चलते हैं मार्केट के अंदर। और मार्केट अभी लग रही है क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, ग्यारह बज रहे होंगे तकरीबन। तो अभी हम चलते हैं, मार्केट भी लगी रही है तो भीड़ भाड़ भी काफ़ी कम ही होगी। वैसे जो वीकेंड्स होती है उस पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है और इवनिंग टाइम में काफ़ी भीड़ रहती है। तो यहाँ पर जो बेसिक प्राइस रहते हैं, जो रोड पे मार्केट लगती है उसमें शूज़ थ्री हंड्रेड के आपको मिल जाएंगे, शर्ट्स वगैरह थ्री हंड्रेड में मिल जाएंगी, जैकेट्स वगैरह सिक्स हंड्रेड तक होती हैं अप्रॉक्स अगर आप बाहर से लेते हैं तो। और अगर आप और भी कोई चीज़ लेते हैं तो जैसे वॉच वगैरह हो गई, बेल्ट वगैरह हो गई, तो हंड्रेड, वन हंड्रेड फिफ्टीन या यही रेट होते हैं। ये जो बैग्स हैं ये भी आपको इसी रेंज में मिल जाएंगे तीन सौ साढ़े तीन सौ तक। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप बार्गेनिंग कितनी कर देते हैं। तो काफ़ी प्राइसेस चीप रहते हैं और मार्केट से, और कई बार आपको एक अच्छी डील भी मिल सकती है यहाँ पर। लैपटॉप वगैरह के चार्जर, ईयरफोन्स और स्क्रीन गार्ड, वो भी सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। तो शूज़ वगैरह मिल जाते हैं आपको। और ये मेट्रो स्टेशन है, अभी इसका तो गेट बंद है, तो दूसरी साइड वाला गेट खुला हुआ है इसका। और ये चीज़ें आप यहाँ पर ले सकते हो। और थ्री पेयर्स मिल सकते हैं आपको सॉक्स के, वो फिफ्टी रुपीज़ में देता है पर पैकेट, इसमें थ्री पेयर्स होते हैं, वो अच्छे सॉक्स होते हैं। बेसिक जो भी आपको चीज़ें चाहिए होती हैं वो चीज़ें मिल जाती हैं। काफ़ी फेमस मार्केट है नोएडा एन सी आर में, तो attamarket के नाम से जानी जाती है। बाकी आप the great India place में भी शॉपिंग कर।
तो अभी यार हम लोग को चलना नहीं है attamarket में, कुछ लेना भी नहीं है। हम लोग चल रहे हैं सीधे बैंक, और बैंक चलने के बाद पहले अपना अकाउंट्स का काम करवा लें, क्योंकि फिर हो जाएगा बैंक का लंच तो बारह एक बजे। तो अभी हम लोग मिलते हैं सीधे बैंक में। मैं रोड क्रॉस कर लूँ ज़रा। तो ये है Garamdharam और यहीं पर है मेरा बैंक। दो तीन बैंक हैं, एक मेरा I D B I में है और एक क्या नाम है आंध्रा बैंक है।
तो अभी मेरा बैंक का हो गया है काम पूरा और मैं चल रहा हूँ कालिंदी कुंज की साइड। और अभी तो मैं वैसे अठारह के अंडरपास से हूँ और यहाँ से फिर निकलेंगे कालिंदी कुंज के लिए सीधे। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है अंडरपास और फ्लाईओवर पे ट्रैवल करना। तो रोड्स काफ़ी अच्छी बनी हुई हैं। तो हमारे लेफ़्ट हैंड साइड में जी I P mall है और राइट हैंड साइड में बेसिक मार्केट है और आगे हमारा D L F mall पड़ता है, मॉल ऑफ इंडिया। तो फिर एक गार्डन गैलेरिया और इधर है लेफ़्ट साइड में। तो वहाँ से होते हुए फिर हम जाएंगे कालिंदी कुंज।
तो kalindi kunj park है, उसमें भी आप घूमें, और एक एडवेंचर पार्क है कालिंदी कुंज में, वहाँ पर भी आप जा सकते हैं, जिस पे मैं वीडियो समर टाइम में बनाऊँगा। तो अभी विंटर्स हैं तो अभी बंद है वो। उसके बाद शाहीन बाग, शाहीन बाग jasola और काफ़ी सारे जो हैं जगह पड़ती हैं बीच में। शाहीन बाग काफ़ी ज़्यादा फेमस भी रहा था, इसलिए मैंने उसका नाम लिया, जो सी ए प्रोटेस्ट के समय सामने आया था। तो उसके होते हुए हम आगे फिर nehruplace पहुंचेंगे और तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।
हम पहुंच गए हैं kalkaji मंदिर, जो कि बोर्ड मेरे ठीक पीछे है। तो अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि हम लोग आए हैं इस हाईवे से नीचे आए थे, और मास्क दिल्ली में लगाना मैंडेटरी है तो मास्क मैं लगा लेता हूँ, उसके बाद कुछ भी काम करता हूँ, अदरवाइज़ चालान है। तो तो अभी हम लोग चलते हैं मंदिर के अंदर, और काफ़ी मार्केट लगी हुई है। तो बाइक मैंने पार्क कर दी है, तो अभी पार्किंग के पैसे वगैरह हैं वो बाद में देने पड़ेंगे। तो अभी हम सीधे मंदिर के अंदर चलते हैं। तो अभी मैं पीछे के गेट से घुसा हूँ, तो यहाँ से क्या नाम है, जहाँ से लोग बाहर आते हैं, तो क्योंकि एंट्रेंस पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है और कोरोना का टाइम है तो लाइन में लगने का मेरा मन नहीं था, लेकिन अगर आप दर्शन के लिए आते हैं तो आप उसी गेट से घुसे। तो वहाँ से यहाँ यहाँ से क्या है, डायरेक्ट आपकी एंट्री हो जाएगी <laughs> पीछे से, तो आपको कहीं भी वेट नहीं करना पड़ेगा। दुकानें लगी हुई हैं सारी, जूते वगैरह भी आप यहीं जमा कर सकते हैं स्टॉल पे।
बाबा जी का मंदिर है, तो भैरव मंदिर आप ज़रूर आएँ और यहाँ आप पानी वगैरह पी सकते हो।